Hello everyone and welcome to onlyias. स्वागत है आप सभी का rapid current affairs revision series में। ये एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसके अंदर हम लोग prelims oriented important current affairs को बहुत स्पीड में रिवाइज करेंगे। अगर आपको लगता है कि इस टॉपिक से कोई भी इंपॉर्टेंट current affairs का टॉपिक छूट गया है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर से बताएं, जिससे कि बाकी स्टूडेंट भी उन टॉपिक्स को पढ़ के एग्जामिनेशन हॉल में बैठे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
ये एक रिपोर्ट है the price of fossil fuels. ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ की है? GREENPEACE साउथ ईस्ट एशिया ने ये रिपोर्ट रिलीज़ की है। तो आपको बस इतना याद रखना है कि TOXIC AIR the price of fossil fuels ये किसने रिलीज़ की है, ठीक है। इसमें रिपोर्ट के अंदर जो बात की गई है वो बात की गई है कि दो हज़ार जो अठारह है, ठीक है, 2018 वाला जो साल है उसमें FOSSIL FUELS के थ्रू जो पोल्यूशन हुआ उसका क्या इम्पैक्ट रहा हेल्थ के ऊपर, तो ये इस रिपोर्ट में बात की गई थी। हालांकि इतना अपने को याद रखने की कोई नीड नहीं है, ऐसा आता नहीं है। नॉर्मली कोई स्टेट पीएससी वगैरह एग्जाम में इतना आ जाता है कि ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ की है। दूसरी चीज़ इसमें यह है कि जो एसोसिएटेड इकोनॉमिक कॉस्ट है कि हेल्थ का हेल्थ के ऊपर इम्पैक्ट हो रहा है, उसकी क्या इकोनॉमिक कॉस्ट हो सकती है, उसकी भी जो इसमें कैलकुलेशन की गई है। सेकेंड रिपोर्ट हमारी है CLIMATE SUMMARY। CLIMATE SUMMARY को रिलीज़ किया है आईएमडी, इंडियन मीट्रोलॉजिकल जो हमारा डिपार्टमेंट है उसने रिलीज़ किया है, ठीक है। हमारे देश के अंदर वेदर से रिलेटेड और क्लाइमेट से रिलेटेड जो डेटा है वो 1901 से हमने शुरू किया, ठीक है। और अभी हमने ये देखा कि 2016 के अंदर हमने ये देखा था कि बहुत ही ज़्यादा गर्म जो है वो साल था, और 2019 के अंदर हमने ये देखा कि जब से हमारे देश के अंदर रिकॉर्ड कीपिंग शुरू हुई है 1901 से, तो 2019 वाला जो साल था वो सातवां सबसे गर्म था। अगर मतलब 1901 से काउंट करें और उसको नंबरिंग देना शुरू करें तो 7 नंबर पे कौन आएगा, वो आएगा 2019। हालांकि कंपैरेटिवली बात करें तो 2019 के कंपैरिजन में 2016 वाला साल ज़्यादा गर्म था। बात करते हैं ग्लोबल फ्यूचर्स रिपोर्ट की। देखिए इस रिपोर्ट को World Wildlife Fund for Nature, Global Trade Analysis and the Nature Capital Project, इन तीनों ने इसको जो है वो लॉन्च किया है। और इस रिपोर्ट में जो बात की गई है कि हमारी जो नेचुरल एसेट्स हैं वो आने वाले टाइम में किस तरीके से चेंज हो जाएंगी, क्योंकि हमारे यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं कि डेवलपमेंट का जो सिनारियो है वो कंटिन्यूसली चेंज हो रहा है। और साथ-साथ में हमने ये भी देखा है कि किस तरीके से जो इकोसिस्टम सर्विसेज हैं, जो हमारे पेड़ पौधे, नदियाँ, पहाड़, हमारे जो हमारे इको, इकोसिस्टम की जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं वो किस तरीके से आने वाले टाइम में ग्लोबल इकोनॉमी को इम्पैक्ट करेंगे, ठीक है।
बात करते हैं नेक्स्ट में the world of organic agriculture statistic report की बात करते हैं। तो ये एक स्विट्ज़रलैंड, जो अपना स्विट्ज़रलैंड है वहाँ पे एक बेस्ड एक एजेंसी है, उन्होंने इस रिपोर्ट को जो है वो रिलीज़ किया है। इस एजेंसी का नाम है या इस इंस्टीट्यूट का नाम है the institute of organic agriculture and साथ साथ में जो जर्मनी में बेस्ड एक एजेंसी है international federation of organic agriculture movement, इन्होंने मिलके ये किया है। तो इस रिपोर्ट की कुछ फाइंडिंग्स है, वो फाइंडिंग्स हम देख लेते हैं। तो पहली फाइंडिंग तो इसमें यह है कि दुनिया भर के अंदर जो जो सारी एग्रीकल्चर लैंड है उसमें से लगभग 1.5% एग्रीकल्चर लैंड ऑर्गेनिक के अंदर आती है और लिचेंस्टीन जो है वो उसके पास ऑर्गेनिक खेती में सबसे बड़ा शेयर है, ठीक है। साथ साथ में हमने ये नोटिस किया है कि पूरी दुनिया के अंदर की ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर को लेके लोग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर का जो शेयर है वो इंक्रीज हो रहा है। बात करें तो यूनाइटेड स्टेट्स सबसे बड़ा लार्जेस्ट मार्केट है, लगभग 42% ऑर्गेनिक फूड एंड ड्रिंक के लिए। इंडिया की बात करें तो हमारा 1.1% जो टोटल लैंड है फार्म लैंड के अंदर वो ऑर्गेनिक कल्टीवेशन के अंतर्गत थी। 2018 का ये स्टेटस है। और कॉटन अगर प्रोडक्शन की बात करें तो पूरी दुनिया का लगभग 47% ऑर्गेनिक कॉटन भारत के अंदर प्रोड्यूस किया प्रोड्यूस किया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं the future of earth 2020 report. देखिए South Asia future earth regional summit ने इन्होंने ये ये रिपोर्ट ये लॉन्च की है। हालांकि ये इतनी सारी रिपोर्ट्स होती है और इतने बड़े बड़े नाम है तो हम लोग सारे नाम पॉसिबल याद नहीं रख सकते हैं, फिर भी हम रिवीजन करेंगे तो हो जाएगा। तो पांच ग्लोबल रिस्क है उनकी इन्होंने ये बात की है, पांच ग्लोबल रिस्क बताई है जिनमें इतना पोटेंशियल है कि वो एक दूसरे को और ज़्यादा एम्पलीफाई कर सकती है और ग्लोबली लेवल पे बात करें तो सिस्टमेटिक क्राइसिस जनरेट कर सकती हैं। तो पांच ग्लोबल रिस्क कौन सी कौन सी हैं? पहली रिस्क तो है कि फ्यूचर के अंदर जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसको हम मिटिगेट नहीं कर पा रहे हैं, उसको उसके लिए हम अपने आप को अडेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। Extreme weather events, major biodiversity loss and ecosystem collapse, food crisis and water crisis. तो ये दुनिया भर की पांच जो है वो ग्लोबल अभी हमारे सामने क्राइसिस है, ठीक है। अगर इस रिपोर्ट की बात करें तो इस रिपोर्ट का एम ये है कि भाई 2050 तक हमारा जो ग्लोबल वार्मिंग है वो दो डिग्री सेल्सियस हमें जो है वो कम करना है, साथ ही साथ में कार्बन फुटप्रिंट को भी हमें कम करना है, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो 2019 के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का जो कंसंट्रेशन था, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन जो है अगर 2019 के अंदर हम बात करें तो वो पार्टिकुलेट जो हमारा मैटर होता है, पार्ट्स पार्टिकुलेट मैटर, वो इंक्रीज हो गया अगर हम कंपेयर करें 2014 से। तो बेसिकली अपने को डाटा याद नहीं रखना है, सिर्फ इतना याद रखना है कि इन्वायरमेंट के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की क्वांटिटी कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रही है। साथ ही साथ में अगर हम 88 के बाद में अगर देखें, 1880 के बाद में देखें, तो 2018 में हमने ये नोटिस किया कि पूरी दुनिया के अंदर लैंड एंड ओशियन के ऊपर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट जो है वो टेम्परेचर हमने रिकॉर्ड किया 2018 के अंदर। और कंपेयर किससे करें अगर 1880 के बाद में जब से हमने रिकॉर्ड कीपिंग शुरू की है ओशियंस की। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है state of India's environment in figures 2020 की रिपोर्ट है। तो रिपोर्ट के बारे में देखते हैं। इस रिपोर्ट को पब्लिश किसने किया है? सीएसई ने, centre for science and environment ने इसको रिलीज़ किया है। और इस रिपोर्ट में बात की गई है कि इंडिया के अंदर 2019 के अंदर लगभग 50 लाख लोग इंटरनली डिस्प्लेस हो गए डिज़ास्टर्स की वजह से, extreme weather conditions like flood, cyclone, drought. देखो माइग्रेशन में जब हम भी कई बार बात करते हैं तो हम सिर्फ एक्सटर्नल माइग्रेशन की बात करते हैं। लाइक अभी अफ़गानिस्तान को छोड़ छोड़ के लोग भाग रहे हैं क्योंकि वहाँ पे तालिबान का कब्जा हो चुका है। लेकिन कई बार इंटरनल डिस्प्लेसमेंट भी होता है, और अगर इन्वायरमेंट की हम बात कर रहे हैं तो इंटरनल डिस्प्लेसमेंट भी होता है। रीज़न मानो कि कोई गांव है जहाँ पे अच्छी खेती होती है बट ड्राफ्ट की वजह से पानी नहीं है, बारिश नहीं है, तो ऐसे में क्या होगा कि लोगों को अपना वो खेत छोड़ के, अपना गांव छोड़ के सिटीज़ में आना पड़ेगा, इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट है the assessment of climate change over the Indian region. ये रिपोर्ट है, इसको मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने इसको रिलीज़ किया है। पहली बार ऐसा अटेम्प्ट है जिसमें क्लाइमेट चेंज का क्या-क्या इम्पैक्ट है इंडिया के डिफरेंट पार्ट्स पे, उसको हमने मेज़र किया है। तो 1901 से 2018 के बीच में अगर हम तुलना करें तो टेम्परेचर 0.7 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो चुका है। हालांकि इतना सारा डाटा हम याद नहीं रख सकते, बट एटलीस्ट इतना पता होना चाहिए थोड़ा बहुत अपने को। समर में जो अपने मानसून की रेनफॉल होती है वो 6% डिक्लाइन हो चुकी है। लोकलाइज जो हैवी रेन है और ड्राई स्पेल सिग्निफिकेंटली इंक्रीज हो गए हैं। आपने देखा होगा कि कई, जब भी मानसून का सीज़न आता है तो कुछ ऐसे पार्ट्स, कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है, मतलब लगातार बारिश होती है। कुछ, कुछ ऐसे एरियाज है जहाँ पे बिल्कुल भी बारिश नहीं होती है, ठीक है। तो ये भी अपने को <clears throat> पता होना चाहिए। बाकी ड्राफ्ट की बात करें तो ड्राफ्ट का जो एरिया है ओवरऑल वो इंक्रीज हो चुका है, फ्लडिंग इवेंट इंक्रीज हो चुकी है।
नॉर्थ इंडियन ओशियन की अगर बात करें तो नॉर्थ इंडियन ओशियन में जो सी लेवल है वो राइज हो रहा है। बाकी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म है मानसून के बाद में, मानसून जाने के बाद में लगभग अक्टूबर नवंबर में वो इंक्रीज हो चुकी है। हिंदू कुश जो हिमालयाज है, जिसे हम थर्ड पोल बोलते हैं, क्योंकि हिंदू कुश हिमालय में परमानेंटली जो है वो आइस जमी हुई है। वहाँ पे हमें एक फिनोमिनन देखने को मिलता है कि स्नोफॉल के अंदर कमी आई है, ठीक है, जो स्नोफॉल होता है स्नोफॉल के अंदर कमी आई है, साथ ही साथ में ग्लेशियर जो है वो रिट्रीट कर रहे हैं। तो दो पॉइंट तो अपने को याद रखने हैं कि हिंदू कुश हिमालय में स्नोफॉल, अ, कम होती जा रही है एंड साथ ही साथ में ग्लेशियर भी जो है वो रिट्रीट कर रहे हैं। काराकोरम हिमालय की बात करें तो काराकोरम हिमालय के अंदर जो हाई एलिवेशन है, जो बहुत ज़्यादा हाइट के ऊपर एरियाज है, वहाँ पे हमने देखा है कि विंटर टाइम में प्रेसिपिटेशन इंक्रीज हो रहा है। Agrometeorological services in India assessment report, ये report centre for science and environment ने, अ, रिलीज़ की है। देखो एग्रोमीट्रोलॉजी क्या होता है कि वेदर और क्लाइमेट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है उसका हम यूज़ करते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में, अ, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करने के लिए, ठीक है। और जहाँ तक इंडिया की बात अगर हम बात करें तो इंडिया के अंदर इंडियन मीट्रोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है under the ministry of earth sciences, वो क्या करता है, मीट्रोलॉजिकल सर्विस जो है वो प्रोवाइड करवाता है। और इनका एक प्रोग्राम भी चलता है agrometeorological, uh, advisory service programme. Report on the leopard sightings, ठीक है। तो अभी क्या हो रहा है, ग्लोबल टाइगर सेंसस हो रही है। ग्लोबल टाइगर सेंसस किसके द्वारा करवाई जाती है, wild life institute of India, ठीक है। तो क्या होगा कि wild life institute of India क्या करेगा, ये अपनी, आ, हमारे देश के अंदर कितने लेपर्ड्स हैं, कहाँ कहाँ पे हमें लेपर्ड्स देखने को मिले हैं, उन सबसे रिलेटेड ये एक रिपोर्ट जो है वो पब्लिश करेगा। जहाँ तक, आ, लेपर्ड की बात है तो लेपर्ड से रिलेटेड कोई सेपरेट सेंसस कभी भी नहीं कंडक्ट करवाई जाती है। जो हमारे देश के अंदर, अ, टाइगर से रिलेटेड सेंसस होती है, टाइगर से रिलेटेड हमारे देश में चार साल में एक बार सेंसस होती है, क्वाड्रेनेलियल होती है। और इस टाइगर वाली सेंसस में क्या होता है कि हम लेपर्ड को भी काउंट कर लेते हैं कैमरा ट्रैप इमेजेस से, क्योंकि जो पेड़ पौधे होते हैं उन पे हम लोग जो है वो कैमरा, अ, अटैच कर देते हैं, उनसे जो पिक्चर हमें मिलती है और फिर लेपर्ड के शरीर पे, बॉडी पे क्या पैटर्न है उसके हिसाब से। Traffic study on the leopards, ये ट्रैफिक ने एक, अ, स्टडी की है लेपर्ड्स के ऊपर। हालाँकि ये क्या स्टडी है इसमें इतना अपने को नहीं याद रखना है, अपने को बस जो काम है वो पता होना चाहिए कि भाई ट्रैफिक क्या होता है। 1976 में world wild life fund W W F and I U C N ने एक स्ट्रेटेजिक अलायंस के तहत इसकी स्थापना की थी, इसकी फाउंड जो है वो किया था।
देखो ये क्या है, ट्रैफिक और ट्रैफिक का मतलब क्या है, the wildlife trade monitoring network. तो क्या होता है कि देश की जो बाउंड्रीज़ हैं, जो एक्सटर्नल बाउंड्रीज़ है, इंडिया से नेपाल, नेपाल से भूटान, इस तरीके से क्या होता है कई बार एनिमल्स को जो है वो ख़रीदा और बेचा जाता है, ठीक है। तो ये ट्रैफिक क्या है, एक टाइप की एनजीओ है जो कि ग्लोबली काम कर रही है कि जो हमारे wild life animals and plants हैं उनका जो उनके ट्रेड के ऊपर जो है वो रोक लग सके, बायोडाइवर्सिटी और हमारी रिच हो सके एंड हम लोग जो है वो सस्टेनेबली डेवलप कर सकें। Skinks of India report, skinks क्या होते हैं? देखो स्किंक्स एक तरीके से हम बोल सकते हैं तो जानवर टाइप से ही होते हैं, लंबी इनकी बॉडी रहती है, पैर इनके या तो नहीं होते हैं या होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, कोई प्रोनाउंस नेक नहीं होती है, गर्दन कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ग्लॉसी। ये इसका जो डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है स्किंक्स क्या होती हैं। स्किंक्स जो हैं इनसे रिलेटेड ये जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट पब्लिश की गई है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। एंड इस रिपोर्ट में बात की गई है कि इंडिया के अंदर लगभग 62 स्पीशीज़ पाई जाती है स्किंक्स की एंड भारत के अंदर जो स्किंक्स पाई जाती है उनमें से लगभग 33 ऑलमोस्ट 57% are the endemics. बात करते हैं लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट की। अगर हम बात करें तो लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट 2020 रिलीज़ की गई है किसके द्वारा? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा। एंड ये दो साल में एक बार रिलीज़ की जाती है। तो आपको ये बड़ी फेमस रिपोर्ट है, world wild life fund W W F इसको रिलीज़ करता है। लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट दो साल में एक बार आती है। एंड जो लिविंग प्लेनेट इंडेक्स है और इकोलॉजिकल फुटप्रिंट की जो कैलकुलेशन है उसको यूज़ करते हैं रिपोर्ट बनाने के लिए। हालांकि ये अपने को याद नहीं रखना है, सिर्फ इतना याद रखो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड इसको रिलीज़ करता है दो साल के अंदर एक बार। इसके कुछ टेक अवेज हैं, बहुत सारा डाटा दिया हुआ है, डाटा अपने को याद नहीं रखना है, सिर्फ इतना याद रखना है कि वाइल्ड लाइफ की जो पॉपुलेशन है वो लगातार डिक्रीज हो रही है। अर्थ पे अगर बात करें तो अर्थ के अंदर जो हमारा जो आइस फ्री जो एरिया है वो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। एंड साथ में अगर बात करें तो ओशियन जो है वो पॉल्यूटेड हैं, वेटलैंड्स हमारे धीरे धीरे कम हो रहे हैं, बायोडाइवर्सिटी हमारी लॉस हो रही है और लैंड जो यूज़ है उसमें के पैटर्न में भी चेंज आ रहा है। जो हमारे प्रिस्टीन हैबिटेट्स हैं उनको अब हम एग्रीकल्चर सिस्टम के तहत यूज़ करने लगे हैं। सबसे ज़्यादा जो बायोडाइवर्सिटी का लॉस हुआ वो यूरोप में, सेंट्रल एशिया में, फिर नॉर्थ अमेरिका में और एशिया में। तो हालांकि ये डाटा अपने को याद नहीं रखना है। अगर हम फ्रेश वाटर बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो फ्रेश वाटर जो बायोडाइवर्सिटी है उसको भी बहुत ज़्यादा अभी चैलेंज से गुजरना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है फ्रेश वाटर बायोडाइवर्सिटी को। नेक्स्ट हम लोग वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक की बात करते हैं। ये रिपोर्ट रिलीज़ की जाती है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा, ये रिपोर्ट जो है वो रिलीज़ की जाती है वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक, ठीक है।
तो दो चीज़ें इसमें याद रखने वाली है, एक तो ये क्योंकि बहुत काफ़ी फेमस रिपोर्ट है ये वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक, इसलिए अपने को याद रखना है। एंड दूसरा ये इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी क्या होता है, देखो 1974 के अंदर ऑयल सप्लाई के अंदर डिसरप्शन आ गया था, जो ऑयल, अ, प्रोड्यूसिंग कंट्रीज है उन्होंने अपनी सप्लाई कट कर दी थी। उस समय OECD जो organisation for economic cooperation and development होता है उसके फ्रेमवर्क के तहत एक ऑटोनॉमस इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। अगर आपको आईईए का मेंबर बनना है तो उस मेंबर कंट्री को OECD का मेंबर होगा, ठीक है। अब बात करें तो OECD के अंदर लगभग दुनिया के कंजम्पशन की बात करें तो लगभग 70% जो ग्लोबल एनर्जी का कंजम्पशन है वो आईईए के जो मेंबर्स हैं उनके अंतर्गत हो जाता है। आईईए के अंदर अभी 30 मेंबर हैं, 8 एसोसिएट कंट्रीज हैं, इंडिया एसोसिएटेड मेंबर है 2017 से, और बाकी इसकी global energy and CO two status report के नाम से भी आती है। तो वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। Global energy and CO two status report किसके द्वारा रिलीज किया जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए। इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस index by annual है, 2 साल में एक बार आती है। येल एंड कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ कोऑपरेट करके इस को रिलीज़ किया है। बाई एनुअल है, 2 साल में एक बार आती है। दुनिया भर के लगभग 180 देशों के अंदर इन्वायरमेंट की क्या परफॉर्मेंस है उसको ये चेक करते हैं। 32 इंडिकेटर्स है, 10 साल का ये ट्रेंड्स बनाते हैं। ये इतनी डिटेल अपने को याद रखने की आवश्यकता नहीं है। टॉप किसने किया है? डेनमार्क ने टॉप किया है, 1 नंबर पे है। लग्जमबर्ग एंड स्विट्ज़रलैंड 2 नंबर पे है, 3 नंबर पे है। तो नॉर्मली जो पीसीएस वगैरह के एग्ज़ाम होते हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन, इस तरीके के एग्ज़ाम होते हैं, वहाँ पे हमें ये यूज़फुल हो सकता है। इंडिया की परफॉर्मेंस 180 देशों के अंदर इंडिया की परफॉर्मेंस 168 रही, बहुत बुरी हालत रही है इंडिया की। हालांकि 2018 की तुलना में बात करें तो थोड़ा ठीक है। अगर एशियन कंट्री की बात करें तो अफ़गानिस्तान ही हमसे बुरा है, बाकी तो सारे देश हमसे अच्छा कर ही रहे हैं। और इंडिया की रैंक रिमार्क्स अगर बात करें इंडिया की रैंकिंग को लेके, तो इंडिया के अंदर हम देख पा रहे हैं कि ब्लैक कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड का emission, green house gases emission, सारे सारे एमिशन इंक्रीज हो रहे हैं। इंडिया के लिए सजेशन ये दिया गया है कि हमें अपने नेशनल सस्टेनेबिलिटी के जो एफर्ट्स हैं उनको हमें डबल करना होगा, वाइड स्पेक्ट्रम पे हमें फोकस करना होगा, बायो वाटर की quality, air, biodiversity, climate change, इन सबको करना होगा। तो मतलब हमें एक ओवरऑल मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटजी हमें अपनानी होगी।
क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस Index की बात करते हैं तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस किसके द्वारा रिलीज़ किया जाता है? जर्मन वॉच के द्वारा ये रिलीज़ किया जाता है। चार इसके अंतर्गत ये इंडिकेटर लेते हैं, green house gases emission, renewable energy, energy use and the climate policy. ठीक है, तो ये सीसीपीआई क्या करता है? सीसीपीआई इवेल्युएट करता है कि भाई पेरिस एग्रीमेंट के बाद में जो कंट्रीज हैं उनकी किस तरीके की परफॉर्मेंस रही है। भारत की परफॉर्मेंस अच्छी रही है, ठीक है। और इसमें रिपोर्ट में ऐसा देखा गया कि 2015 का जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ है उसको ग्राउंड पे उतारने के लिए, उसको सक्सेस करने के लिए जो कंट्रीज़ है वो कोई कुछ बहुत ज़्यादा नहीं कर रही है। एंड जो जी ट्वेंटी के अंदर जो छः कंट्रीज़ हैं, वैसे जी ट्वेंटी के अंदर बीस है, लेकिन जी ट्वेंटी के ग्रुप में से जो छः कंट्रीज़ हैं काफ़ी बुरा उनका है और यूनाइटेड स्टेट्स की भी हालत जो है वो बहुत ही ख़राब है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वर्ल्ड रिस्क Index देखते हैं। तो वर्ल्ड रिस्क Index में क्या है कि देखो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, डिज़ास्टर वगैरह आती रहती हैं, तो दुनिया भर की जो कंट्रीज़ है वो किस तरीके से प्रिपेयर हैं इस क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो डिज़ास्टर है उसी को देखते हुए रिपोर्ट है। और इस रिपोर्ट का नाम, सॉरी Index का नाम क्या है? वर्ल्ड रिस्क Index. तो ये रिस्क Index है और जो वर्ल्ड रिस्क रिपोर्ट है उसका ये पार्ट है। अब वर्ल्ड रिस्क रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की जाती है? United Nations, UNOEHCS, University Institute for Environment Human Security, Bundesanwalt HIP University of Stuttgart Germany के द्वारा। ठीक है, तो वर्ल्ड रिस्क Index अपने को याद रखना है कि ये कौन से रिस्क रिलेटेड है, डिजास्टर से रिलेटेड है। ठीक है, इस रिपोर्ट में बात की गई है कि जो दुनिया भर के देश हैं उन्हें अपने जो मेजर्स हैं उनको स्ट्रेंथन करना होगा, क्योंकि नेचुरल इवेंट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स आ रही है उनको टैकल करने के लिए। की हाइलाइट्स की अगर बात करें तो ओशियानिया जो है वो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रिस्क में है, अफ्रीका उससे थोड़ा कम है, अमेरिका बाकी है। बाकी इंडिया की जो रिपोर्ट है, इंडिया की भी जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छी नहीं है हमारे यहाँ पे देश में। एंड बात करें तो बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान के बाद में भारत का ही नंबर आता है। तो जो क्लाइमेट चेंज के साथ साथ जो डिजास्टर वगैरह रिस्क आ रही है उनके लिए हमें काफ़ी कुछ अभी करना होगा। ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क Index, देखो नाम देखो आप, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क Index, और यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, वर्ल्ड रिस्क Index. तो दोनों नाम अलग अलग हैं, world risk index and global climate risk index. ठीक है, global climate risk risk index के अंदर भारत को सातवीं सबसे वर्स्ट हिट कंट्री बताया गया है 2019 के अंदर। किसके द्वारा रिलीज की जाती है? ये जर्मन वॉच के द्वारा रिलीज की जाती है। तो ये वर्ल्ड रिस्क Index किसके द्वारा? यूनाइटेड नेशन और बाकी organisation. And global climate change index किसके द्वारा किया जाता है? ये जर्मन वॉच के द्वारा। ठीक है, एंड इसमें ये देखा जाता है कि भाई जो स्टॉर्म है, फ्लड है, हीट वेव्स है, इस तरीके के जो बहुत जो सीरियस वेदर रिलेटेड जो इवेंट्स हैं उनसे कंट्रीज किस तरीके से इम्पैक्ट हो रही है। बाकी अगर बात करें तो इंडिया की 2019 के अंदर लगभग 1800 लोग बाढ़ वगैरह फ्लड वगैरह के अंदर मारे गए, एक सौ वन पॉइंट एट मिलियन यानी कि 18 लाख लोग डिस्प्लेस हो गए। पैसे का अगर बात करें तो मानसून सीज़न के अंदर हमें लगभग 10 बिलियन डॉलर यानी कि लगभग बहत्तर हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए का हमें नुकसान हुआ, बहुत ज़्यादा हमें नुकसान हुआ, ठीक है। एंड 2019 की बात करें तो जो नॉर्थर्न अपना इंडियन ओशन है वहाँ पे साइक्लोन्स बहुत ज़्यादा देखे गए और कुछ ऐसे साइक्लोन्स थे जो कि सीवियर साइक्लोन के स्टेटस में, सीवियर साइक्लोन के कैटेगरी में वो लोग आ चुके थे, ठीक है। तो अभी ये रिसेंटली हम लोग देख रहे हैं कि साइक्लोन से रिलेटेड प्रॉब्लम जो है हमारी लगातार इंक्रीज होती जा रही है। तो ये रिपोर्ट किसके द्वारा पब्लिश की जाती है, सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए। ये रिपोर्ट पब्लिश की जाती है the United Nations Office on Drug and Crime यानी कि यूएनओडीसी के द्वारा ये रिपोर्ट पब्लिश की जाती है। सबसे पहली बार ये रिपोर्ट जब पब्लिश की गई थी वो साल था 2016 का, और इस रिपोर्ट में बताया जाता है कि भाई पूरी जो दुनिया है उसमें वाइल्ड लाइफ से जो रिलेटेड जो क्राइम्स है उनका क्या स्टेटस जो है वो चल रहा है। और 2020 के अंदर जो रिपोर्ट आई है वो इस रिपोर्ट का दूसरा एडिशन है, सेकंड एडिशन है। इस रिपोर्ट के कुछ टेक अवेज हैं, तो एक जो टेक अवे हमें देखने को मिलता है वो टाइगर से रिलेटेड है। इस रिपोर्ट में बात की गई है कि इंडिया और थाईलैंड ये दोनों कंट्रीज़ ऐसी कंट्रीज़ हैं जहां से हाईएस्ट मात्रा में, हाईएस्ट क्वांटिटी में टाइगर के जो प्रोडक्ट्स हैं वो इलीगली सप्लाई किए जाते हैं। तो ये अपने को देखना है, India and Thailand illegally tiger related products में नंबर वन है, ठीक है। अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो इंडिया और थाईलैंड इन दोनों को कंबाइंड कर लें तो पूरी दुनिया के अंदर टाइगर से रिलेटेड जो बॉडी पार्ट हैं टाइगर के, जिनको कि इलीगली शिप किया जाता है, इलीगली उनको ट्रेड में परचेज या सेल किया जाता है, वो 82% है। इंडिया और थाईलैंड का शेयर 82% है। अपने यूपीएससी के हिसाब से जो इंटरनेशनल बॉडीज़ है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आता ही रहता है, तो हमें यूएनओडीसी के बारे में पता होना चाहिए। देखो, यूएनओडीसी को एस्टेब्लिश किया गया था उन्नीस सौ सत्तानवे नाइनटीन नाइनटीन सेवन के अंदर। दो प्रोग्राम्स थे, उनको मर्जर किया गया और मर्ज करने के बाद में एक यूएनओडीसी बनाया गया। तो किस किस को मर्जर किया गया? United Nations Drug Control Programme यानी कि UNDCP and Centre for International Crime Prevention, इन दोनों को मर्ज किया गया और मर्ज करने के बाद जो सिंगल एंटिटी जनरेट हुई वो थी यूएनओडीसी।
इसका एम क्या है कि जो मेंबर कंट्रीज़ हैं उनको असिस्ट करना, उनको हेल्प करना ड्रग से रिलेटेड क्राइम्स में, टेररिज्म, इन सबसे रिलेटेड में। इसके हेडक्वार्टर की अगर अपन बात करें तो हेडक्वार्टर हमें इसका वियना में लोकेटेड है। और अगर कोलाबोरेशन की बात करें तो बहुत सारी एजेंसीज़ हैं जो इसको कोलाबोरेट कर रही है, जैसे कि जो साइट्स का सेक्रेटेरिएट है, इंटरपोल है, वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन है, ये सब इसको जो है वो कर रहे हैं। और बाकी इसका जो एम है वो है कि जो दुनिया भर के अंदर जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसको इम्प्रूव करना, स्पेशली जो वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड जो क्राइम्स हैं उनको, उनसे रिलेटेड जो जस्टिस सिस्टम है उसको इम्प्रूव करना। फॉर एन एग्जांपल हम सलमान खान से रिलेटेड एक केस देखते हैं। उन्होंने चिंकारा, ये जो ब्लैक बक होता है, <clears throat> अलिजेडली बोला जाता है कि उन्होंने हत्या की थी और पोचिंग की थी और उन्हें लोअर कोर्ट से वहाँ पे उन्हें पनिशमेंट भी मिल चुकी है, बट हायर कोर्ट में है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि हमारे देश के अंदर जो लीगल सिस्टम है एनिमल किलिंग से रिलेटेड या एनिमल के ट्रेड वगैरह से जो रिलेटेड जस्टिस सिस्टम है उतना इम्प्रूव्ड नहीं है। तो यूएनओडीसी का काम यही है कि जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसको स्ट्रेंथन करना, बाकी नेशनल, रीजनल, इंटरनेशनल लेवल पे जो वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड जो क्राइम है उन सबको कॉम्बैट करने में हेल्प करना। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट। इसको रिलीज़ किसने किया है? I Q air. I Q air एक एजेंसी है जो कि पॉल्यूशन को ट्रैक करती है, एंड GREENPEACE, इन दोनों ने मिलके इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है। ठीक है, अब इस रिपोर्ट को बनाते समय पी एम 2.5 लेवल्स को मेज़र किया गया था। जो पर्टिकुलेट मैटर 2.5 होते हैं उनको मेज़र किया गया, उनका कंपैरिजन किया गया और फिर बाद में बताया गया कि जो पॉल्यूशन है वो इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, किस तरीके से। रिपोर्ट में जो बात देखने को हमें पता चली है वो ये है कि बांग्लादेश नंबर वन पे है, सबसे ज़्यादा एमिशन पी एम 2.5 का बांग्लादेश में हो रहा है। बाकी बांग्लादेश के अगर पीछे हम बात करें तो पाकिस्तान, मंगोलिया, अफ़गानिस्तान, इंडिया, ये सब भी कोई बांग्लादेश से बहुत ज़्यादा पीछे नहीं, ये भी जस्ट थोड़े-थोड़े पीछे हैं। ठीक है, पी एम 2.5 की अगर पार्टिकुलेट मैटर की बात करें तो इसमें सल्फेट, नाइट्रेट, ब्लैक कार्बन, ये छोटे-छोटे जो, आ, जो साइज़ में माइक्रोस या साइज़ में होते हैं वो सारे पार्टिकल हैं। और पी एम 2.5 क्योंकि इतने ज़्यादा छोटे होते हैं, बहुत बारीक, बहुत सूक्ष्म कण होते हैं, बहुत टाइनी पार्टिकल्स होते हैं, तो ये आसानी से हमारी सांस की नली में जो हमारी ब्रोंकेलीज हैं, जो हमारे फेफड़े हैं, जो हमारे लंग्स हैं, वहाँ तक पहुँच जाते हैं। हार्ट का डिसऑर्डर, लंग का डिसऑर्डर, इम्यूनिटी को ये इम्पैक्ट करते हैं, हमारा जो कॉग्निटिव सिस्टम है उसको ये इम्पेयर करते हैं।
नेक्स्ट हम लोग जो देखने वाले हैं वो है state of the global climate report. ये रिपोर्ट काफ़ी फेमस रिपोर्ट है। तो यूपीएससी में अगर आ जाता है कि state of the global climate report किसके द्वारा पब्लिश की जाती है, तो ये रिपोर्ट पब्लिश की जाती है वर्ल्ड मीट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। ये एनुअल एक रिपोर्ट है और एनुअल बेसिस पे ये क्लाइमेट में या ग्लोबल वार्मिंग कितनी हो रही है उसको ये मेज़र करते हैं। रिपोर्ट्स के कुछ हाइलाइट्स हैं जो हमें देखने की ज़रूरत है। अगर हम सबसे ज़्यादा हॉटेस्ट ईयर की बात करें तो निकल के आता है 2016। उसके बाद जो सेकंड हॉटेस्ट ईयर जो निकल के आता है वो है 2019। 2020 जो है वो तीसरा सबसे हाईएस्ट हॉटेस्ट ईयर है। बाकी अगर ग्लोबल मीन सरफेस टेम्परेचर की हम लोग बात करें तो 1800 से 50 से 1900 के बीच के अगर हम बेस लाइन बनाएंगे तो अक्टूबर 2020 के अंदर हमारा ये जो टेम्परेचर है वो 1.2 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा देखने को मिला है प्री इंडस्ट्रियल लेवल पे। आप लोगों को याद होगा कि हम जब इन्वायरमेंट पढ़ते हैं या जब ग्लोबल वार्मिंग के कंसेप्ट पे चर्चा करते हैं तो हमारा टारगेट ये है अभी कि जब ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी एंड हो, यानी कि 2099 आ जाए, अभी हमारा कितना चल रहा है, अभी हमारा 2021 चल रहा है, जब तक हमारा 2099 आए तो उस समय हम क्या करेंगे कि हमारे टेम्परेचर को कंट्रोल कर लेंगे 1.5 डिग्री सेल्सियस की लिमिट में। और ये जो इंक्रीमेंट हम मेज़र कर रहे हैं, ये मेज़र कर रहे हैं जब हमारा प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन था उस समय जो टेम्परेचर था उसको देख के हमारा इस ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के एंड पे जो टेम्परेचर है वो 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बट अभी आप देखो कि 2020 के अंदर ही टेम्परेचर जो है वो 1.2 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो चुका है, तो 1.5 में तो कितना बचा है, सिर्फ 0.3 डिग्री सेल्सियस बचा है। जहाँ तक अपने मरीन हीट वेव की बात है तो जो ओशियंस है, लगभग 80% जो ओशियंस हैं पूरी दुनिया के अंदर, उनमें कभी ना कभी किसी ना किसी वक्त उन्हें एटलीस्ट एक हीट मरीन वेव जो है वो फेस करनी पड़ी है। ग्लोबल अगर सी लेवल की बात करें तो ग्लोबल सी लेवल लगातार इंक्रीज हो रहा है और ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका ये दोनों जो है वो काफ़ी सीवियरली इफेक्टेड हैं ग्लोबल वार्मिंग से। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है state of the global air 2020। ये रिपोर्ट पब्लिश की जाती है यूएस में एक हेल्थ इफेक्ट्स इंस्टीट्यूट नाम से एक एजेंसी है, वो इसको करती है। इस रिपोर्ट में इन्होंने बोला है कि अगर हम रिस्क फैक्टर की बात करें कि जो डेथ हो रही है किसी भी हेल्थ रिलेटेड इशू से अगर कोई डेथ हो रही है तो उसके अंदर हम एयर पोल्यूशन को सबसे बड़ा लार्जेस्ट रिस्क फैक्टर मानते हैं। ठीक है, अभी देखोगे हम कि जो भी अर्बन एरियाज़ में रहते हैं वहाँ पे गाड़ियों का पोल्यूशन, व्हीकल का pollution, water pollution, air pollution, sound pollution काफ़ी ज़्यादा है। और अगर हम सिर्फ एयर पोल्यूशन की बात करें तो सिटीज़ के अंदर एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है। व्हीकल जो हमारी गाड़ियाँ हैं उनका जो धुआं है उसकी वजह से होता है।
जो कंस्ट्रक्शन होता है, जो नई बिल्डिंगें बनती हैं तो वहाँ पे जो सीमेंट, कंक्रीट, उनके जो फाइन पार्टिकल्स होते हैं उसकी वजह से होता है। होटल वगैरह में आप देखोगे तंदूर या जो चूल्हा जलाया जाता है, जो लकड़ी का जो प्रयोग करते हैं उसकी वजह से भी होता है, ठीक है। यहाँ पे और इस रिपोर्ट में बात की गई है कि अगर पर कैपिटा पोल्यूशन एक्सपोजर की बात करें तो पूरी दुनिया के अंदर इंडिया सबसे ज़्यादा है, और इंडिया की अगर पॉपुलेशन बात करें तो 130 करोड़ है। अगर पर पर कैपिटा हमारा सबसे ज़्यादा है तो आप समझ सकते हो कि इंडिया में कितना बड़ा चैलेंज है एयर पोल्यूशन का। अगर अब आप हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट की बात करें, इस एच ए आई की बात करें तो एक टाइप का independent non profit research institute है, और ये मतलब इसको जो फंडिंग वगैरह है वो यूएसए का जो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी है उसके द्वारा ये जो फंडिंग जो है इनको मिलती है, ठीक है। तो बेसिकली ये एक टाइप से ये नॉन गवर्नमेंटल, एक टाइप से एनजीओ जैसा है ये ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है नेचर इंडेक्स 2020। एक साइंस की जर्नल है द नेचर रिसर्च, उन्होंने ये द नेचर इंडेक्स 2020 रिलीज़ किया है, और इनकी लिस्ट में सबसे ऊपर जो नाम आता है वो है यूएस का, उसके बाद चाइना का, उसके बाद जर्मनी का। ओवरऑल रैंकिंग में भारत की जो रैंकिंग है वो 12वीं रैंकिंग है। इंडिया के तीन top most science and research से related institute, council of scientific and industrial research CSIR, Indian Institute of Sciences IISc and Tata Institute of Fundamental Research यानी कि टीआईएफआर, इन तीनों को जगह मिली है। बाकी ये इंडेक्स क्या प्रोवाइड कराता है, देखिए इस इंडेक्स के अंदर high quality research output and collaboration at the institutional, national, regional level of institution from different countries. तो बेसिकली क्या होता है, इसके अंदर जो इंडेक्स बनाया जाता है वो कंट्री बेसिस बनाया जाता है कि कौन सी कंट्रीज़ में किस टाइप का रिसर्च चल रहा है, क्वालिटी से रिलेटेड, ना कि क्वांटिटी, क्योंकि रिसर्च के सेक्टर में क्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वालिटी बेसिस कंट्री वाइज बनाया जाता है कि कौन सी टॉप कंट्रीज़ है, और फिर उस कंट्री के अंदर भी कौन-कौन से ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जो अपने इंस्टीट्यूट के लेवल पे, नेशनल लेवल पे या रीजनल लेवल पे अच्छा काम कर रहे हैं। Golden peacock environment management award 2020, ये अवार्ड दिया जाता है वर्ल्ड इन्वायरमेंट फाउंडेशन WFE द्वारा दिया जाता है और 1988 में ये अवार्ड शुरू हुआ था। रिसेंटली ये अवार्ड मिला है steel authority of India limited, जो कि एक पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, और इन्वायरमेंट से रिलेटेड मैनेजमेंट में, इन्वायरमेंट मैनेजमेंट में इनका बहुत अच्छा, बहुत सिग्निफिकेंट अचीवमेंट रहे हैं, इसलिए इन्हें ये अवार्ड मिला है। Sustainable ocean economy for 2050 report, report का नाम दोबारा देख लेना है, sustainable ocean economy for 2050।
ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज़ की गई है? High level panel for sustainable economy ocean panel. ठीक है, अब ये हाई लेवल जो पैनल है उन्होंने ये रिपोर्ट कमीशन की थी और उन्होंने ये देखा था कि हमें 30 साल तक अगर हम 2020 से लेके 2050 तक अगर हम ओशियन बेस्ड इंटरवेंशन करते हैं, मतलब ओशियन जो है हमारे सीज है, हमारे जो ओशियन है, वहाँ पे अगर हम सस्टेनेबल कुछ इनिशिएटिव्स चलाते हैं या कुछ सस्टेनेबल इंटरवेंशन करते हैं तो ओवरऑल हमें 30 सालों में कितना ग्लोबली नेट बेनिफिट होगा, ये इसका रिपोर्ट का जो एम है। अब हमें ये पता होना चाहिए कि high level panel for sustainable economy या, या फिर ये ओशियन पैनल क्या है। अपने आप में एक यूनिक इनिशिएटिव है और दुनिया भर के जो चौदह, अ, फोर्टीन जो सर्विंग लीडर्स हैं, वर्ल्ड लीडर्स हैं, उन्होंने एक मोमेंटम बनाया, उनके कंट्रीब्यूशन से ये, अ, पैनल बना है। और उन्होंने मतलब ये उन्होंने एक इस तरीके से इनिशिएटिव लिया कि हमें सस्टेनेबली जो, अ, सस्टेनेबल हमें ओशन इकोनॉमी बिल्ड करनी है। भारत इसका मेंबर नहीं है। 2018 के अंदर ये पैनल बना था और यूनाइटेड नेशन के जो सेक्रेटरी जनरल के special envoy for the ocean है वो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। Cooling emission and policy synthesis report, ये रिपोर्ट रिलीज़ की गई है UNEP and environmental, sorry international energy agency. काफ़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, रिपोर्ट का नाम आपको याद रख लेना है, cooling emissions and policy synthesis report. किसके द्वारा रिलीज़ की गई है? UNEP, United Nations Environment Programme and International Energy Agency IEA, इन दोनों ने मिलके ये जॉइंटली उन्होंने ये रिपोर्ट जो है वो रिलीज़ की है। ठीक है, एक किगाली अमेंडमेंट हुआ था, जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हमने बात की थी जो ओजोन डिप्लेटिंग जो सोर्सेस हैं उनको हमें रिड्यूस करना है। तो किगाली अमेंडमेंट के अंदर ये बात की गई थी कि हम अगर ओजोन डिप्लेटिंग सोर्सेस को अगर हम एलिमिनेट कर देते हैं तो 2100 यानी कि जो 21वीं सेंचुरी जब हमारी ख़त्म हो जाएगी तब तक हम एटलीस्ट 0.4% का रिडक्शन कर सकते हैं। आ, मतलब अगर हम, आ, किगाली अमेंडमेंट को इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं तो हमारा टेम्परेचर एडिशनली 0.4% इंक्रीज हो जाएगा। बट अगर हम किगाली अमेंडमेंट को इम्प्लीमेंट करते हैं तो वो 0.4 डिग्री सेल्सियस हम क्या कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं।
तो इसमें यही बात है, इस रिपोर्ट में यही बात है कि भाई अगर हमारे पास क्लाइमेट फ्रेंडली कूलिंग हो, चाहे हमारे घरों के अंदर एसी हो, बसेस के अंदर एसी हो, ऑफिसेस के अंदर एसी हो, तो जो कूलिंग सिस्टम जितने भी चल रहे हैं उसको हम किस तरीके से और बेटर कर सकते हैं, और कूलिंग सिस्टम को अगर हम और इन्वायरमेंट फ्रेंडली बना दें तो क्लाइमेट को इससे कौन-कौन से बेनिफिट होने वाले हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो है वो है global biodiversity outlook. Global biodiversity outlook का पांचवा एडिशन रिलीज हो चुका है। ये किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है? कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी यानी कि सीबीडी द्वारा ये किया जाता है। अपने आप में एक पीरियोडिक रिपोर्ट है और इसमें क्या होता है कि जो स्टेटस होता है और बायोडाइवर्सिटी का जो ट्रेंड है कि भाई हमारी बायोडाइवर्सिटी वो स्ट्रेंथन हो रही है, बायोडाइवर्सिटी को हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं या डिटेरियोरेट हो रही है, इस तरीके से इसमें बातें की जाती हैं। पांचवा जो एडिशन है उसकी खास बात यह है कि इसमें जो आईची बायोडाइवर्सिटी जो टारगेट्स हैं उनसे रिलेटेड इसमें बात हुई है। इंडिकेटर्स, रिसर्च स्टडीज़, ये सारी इसमें बात हुई है कि क्या हमने जो आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स जो हमने अडॉप्ट किए थे, क्या हम उनको अचीव करने की ओर हैं या अचीव करने की ओर नहीं हैं। आईची बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स के बारे में हम अपनी इन्वायरमेंट की बुकलेट्स में तो पढ़ते ही हैं, बट फिर भी थोड़ा अपने को आइडिया होना चाहिए। 2010 के अंदर नगोया में convention on the biological diversity जो हमारा कन्वेंशन है उससे रिलेटेड जो पार्टीज़ हैं उन्होंने एक स्ट्रेटेजिक प्लान अडॉप्ट किया था आने वाले 10 सालों के लिए, 2011 से 2020 साल, 2020 तक के लिए। टोटल ये 10 साल का प्रोग्राम था। इसमें सारी कंट्रीज़ ने ये बात की थी कि हम एक फ्रेमवर्क अडॉप्ट करते हैं, हम अपनी बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करेंगे, सेफगार्ड करेंगे, जिसके क्या होगा, दुनिया भर के सभी लोगों को जो है इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। ठीक है, अब आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स के अंदर क्या है, हमने 20 टारगेट्स जो हैं हमने अडॉप्ट किए थे, रियलिस्टिक टारगेट्स थे और जिन्हें हम आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स के नाम से जानते हैं। तो ये टोटल जो है हमारे पास 20 थे। तो अपने को क्या याद रखना है, एक तो याद अपने को ये रखना है कि भाई ये आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स किससे रिलेटेड हैं, एंड दूसरी चीज़ हमें ये याद रखनी है कि ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी आउटलुक ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज़ की जाती है, ये दोनों चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है एनिमल डिस्कवरीज 2019 एंड प्लांट डिस्कवरीज 2019। तो जहाँ तक एनिमल से रिलेटेड है ये जो पब्लिकेशन है वो किया जाता है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, और प्लांट से रिलेटेड जो डिस्कवरीज हैं उनको रजिस्टर किया जाता है बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा। कुछ नई अभी स्पीसीज हमें देखने को मिली हैं, जैसे स्नेमासिस अंडानी, ये एक गीको है जो कि वेस्टर्न घाट में पाई जाती है। स्फेरोथेका मगधा, ये झारखंड में हमें फ्रॉग मिला है देखने को। एंड अगर एनोलोट्रोपियस तवांगनेसिस की अगर हम बात करें तो ये हमें एक डंग बीटल है जो कि हमें देखने को मिली है अरुणाचल प्रदेश तवांग से। अमोमम नागामेनीज ये एक वाइल्ड जिंजर की वैरायटी है जो कि हमें नागालैंड से देखने को मिली है। पैट्रिसिस सबरियाना ये एक वाइल्ड फर्न है जो कि केरला, तमिलनाडु, महाराष्ट्र से हमें देखने को मिली है। तो बस आप इतना याद रखो कि एनिमल डिस्कवरी से रिलेटेड जो पब्लिकेशन किया जाता है वो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा, प्लांट से रिलेटेड किया जाता है बोटानिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा, और ये कुछ रिलेटेड जो पौधे हैं या जो जानवर हैं ये इनको आप याद रख सकते हैं। हालांकि याद रखना थोड़ा सा हार्ड है क्योंकि बहुत सारे पौधों की डिस्कवरी होती है, बट स्टिल अगर आप इन पे थोड़ा सा अगर आप ध्यान देंगे तो मे बी पॉसिबल है कि एग्जाम में आपको याद रह जाए। ग्लोबल सीजनल अपडेट ये किसके द्वारा दिया जाता है? ये वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दिया जाता है। और वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कैसे देता है कि इनके भाई पूरी दुनिया भर के अंदर वो लगे हुए हैं, सेंसर्स वगैरह लगे हुए हैं, एनसेम्बल, एनसेम्बल प्रिडिक्शन सिस्टम इनका लगा हुआ है। ये प्रेसिपिटेशन को मेज़र करते हैं भाई कितनी बारिश हो सकती है, कितना टेम्परेचर रहेगा, एंड ये अल नीनो, साउदर्न ऑस्किलेशन, ये सब भी क्लाइमेट के ड्राइवर्स हैं। State of the food and agriculture report 2020 काफ़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है ये। किसके द्वारा रिलीज़ की जाती है? ये रिलीज़ की जाती है food and agriculture organisation of the United Nation, FAO के द्वारा ये रिलीज़ की जाती है। और अभी इन्होंने रिसेंटली अपनी एक रिपोर्ट में एक बात बोली है, ये उन्होंने बात बोली है कि हमारे इंडिया के अंदर हमारे पास जो फ्रेश वाटर अवेलेबल है उस फ्रेश वाटर का 90% हिस्सा कंज्यूम किया जाता है एग्रीकल्चर द्वारा। तो क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि पानी, वाटर जो है वो उसकी क्वांटिटी लिमिटेड है, वाटर अनलिमिटेड तो अवेलेबल है नहीं फ्रेश वाटर, और उस फ्रेश वाटर में से भी 90% हिस्सा अगर एग्रीकल्चर द्वारा कंज्यूम कर लिया जाता है तो ह्यूमंस के लिए क्या बचेगा। तो इसमें ये थीम यही थी इस बार की कि overcoming water challenges in the agriculture and state of the food and agriculture report 2020। तो रिपोर्ट में हमें देखने को मिला है कि इंडिया के अंदर अगर हम एग्रीकल्चर वाटर विड्रॉल की बात करें तो इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा है, अगर पूरी दुनिया के अंदर अगर आप बात करें। चाइना से अगर हम कंपेयर करें तो चाइना के पास टोटल जो एरिया अंडर द इरिगेशन है वो चाइना के पास ज़्यादा है, बट फिर भी चाइना जो इरिगेशन के लिए जो फ्रेश वाटर का यूज़ करता है, कंजम्पशन करता है, वो इंडिया से कम है। तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्या करना होगा हमें, कुछ साइंटिफिक डिस्कवरीज करनी होंगी, साइंटिफिक जो बेस्ट मेथड्स है उनको यूज़ करना होगा, और वाटर का कंजम्पशन कम से कम हो, स्पेशली जो फ्रेश वाटर है उसका कंजम्पशन कम से कम हो।
एक और रिपोर्ट देखते हैं, 100 cities facing severe water risk by 2050। तो World Wildlife Fund for Nature W W F ने अभी बोला है कि 100 ऐसी सिटीज़ हैं जो कि सीवियर वाटर क्राइसिस से, अ, गुजरेंगी, सीवियर वाटर क्राइसिस फेस करेंगी बाय 2050। और इन 100 में से 30 सिटीज़ जो हैं वो भारत में है। मतलब दुनिया भर की जो 30 ऐसी सिटीज़ जहाँ पे सीवियर वाटर क्राइसिस हो सकता है उसमें से 30% इंडिया में है। बाकी बीजिंग, इंडोनेशिया का जकार्ता, साउथ अफ्रीका का जोहान्सबर्ग एंड टर्की का इस्तानबुल, हांगकांग, सऊदी का मक्को, ब्रा-, अ, मक्का, ब्राज़ील का, अ, रियो डी जनारियो, ये सब जो है वो। और इंडिया के अंदर अगर बात करें तो, अ, जयपुर, इंदौर, थाने, श्रीनगर, राजकोट। अब देखो कि श्रीनगर कितना बड़ा है, श्रीनगर तो छोटा ही है, ठीक है। अ, जयपुर, इंदौर भी कंपैरेटिवली कोई बहुत ज़्यादा उतने बड़े नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे जो वाटर की जो क्राइसिस है वो बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो ये रिपोर्ट देख लेनी है कि 100 cities facing severe water risk by 2050 and ये किसके द्वारा रिलीज की गई है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा। Young champions of the earth 2020 के लिए champions of the earth award की घोषणा कर दी गई थी और ये अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है, champions of the earth award ये दिया जाता है United Nation Environment Programme UNEP। 2005 के अंदर ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया था और यूएन द्वारा इन्वायरमेंट के क्षेत्र में दिया जाना, इन्वायरमेंट के एरिया में दिया जाने वाला ये सबसे हाईएस्ट ऑनर है। इसमें 5 कैटेगरीज हैं, हालांकि ये कैटेगरीज अपने को याद नहीं रखनी है। Lifetime achievement, policy leadership, action inspiration, entrepreneur, vision, ये सब अपने को याद नहीं रखना है। अपने को जो याद रखना है वो याद रखना है कि यंग चैंपियंस अवार्ड ये जो अर्थ वाला है वो यूएनईपी द्वारा दिया जाता है। बाकी यूएनईपी की अगर हम बात करें तो 1972 के अंदर इसको एस्टेब्लिश किया गया था विद इन द यूएन सिस्टम। इसका काम था गाइड करना, कोऑर्डिनेट करना इन्वायरमेंटल एक्टिविटीज़ को। पर्पज इसका यही है कि भाई इंटरनेशनल लेवल पे कोऑपरेशन करे इन्वायरमेंट से रिलेटेड इश्यूज में, यूएन एंड इसके बाकी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको गाइडेंस प्रोवाइड करे इन्वायरमेंट के मैटर में। साइंटिफिक जो है वो एडवाइजरी ग्रुप है, उनसे कंसल्ट करे, ठीक है। और यूएनईपी का जो मेन काम है वो गाइडेंस का है और ये प्रमोट करती है, एनकरेज करती है साइंटिफिक कम्युनिटीज़ को कि भाई आप कुछ अच्छा करिए। हेडक्वार्टर इसके अगर बात करें तो नैरोबी केनिया के अंदर है और इसकी रिपोर्ट्स जो हैं वो कुछ इंपॉर्टेंट इसकी रिपोर्ट है, emission gap report, global environmental outlook and frontiers, invest into healthy planet. तो अपने को ये दो रिपोर्ट मेन याद रखनी है, emission gap report and the global environmental outlook. बाकी इसके कुछ कैंपेन भी हैं जैसे beat pollution, UN 75, world environment day, world for the life.
नेक्स्ट है हमारा एमिशन गैप रिपोर्ट। ये किसके द्वारा रिलीज़ किया जाता है? ये यूएनईपी के द्वारा रिलीज़ किया जाता है। और इसमें जो बात की गई है वो ये है कि देखो सभी हम लोग चाहते हैं कि जब 21वीं सेंचुरी हमारी ख़त्म हो, लगभग 2100 यानी कि 2099 और 2100, तब तक हमारा अर्थ का जो टेम्परेचर है उसको अगर हम कंपेयर करें जो प्री इंडस्ट्रियल लेवल पे जो टेम्परेचर था उससे दो डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो एमिशन गैप रिपोर्ट क्या करता है, ये जो एंटिसिपेटेड एमिशन है, मतलब कितना ज़्यादा एमिशन हो रहा है उसको मेज़र करता है, और हमारा जो पेरिस क्लाइमेट डील के अंदर जो टारगेट है उसको अचीव करने के लिए एमिशन का लेवल कितना होना चाहिए, इन दोनों को मेज़र करता है और बीच में जो गैप होता है उसको ये मेज़र करता है, ठीक है। और जहाँ तक 2020 की बात है, 2020 अभी जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब काफ़ी ज़्यादा वार्म रहा है। 2016 सबसे वार्म रहा, फिर 2019 और फिर 2020 बहुत ज़्यादा वाइल्ड फायर हमें देखने को मिली, जंगलों में आग, स्टॉर्म्स, ड्राफ्ट, ये सब जो क्लाइमेट जो क्राइसिस है वो हमें देखने को मिल रही है। बाकी एक जो मेन चैलेंज आता है वो है ये नेशनली जो डिटरमाइंड हमारे कंट्रीब्यूशंस हैं, एनडीसीज हैं, इनमें क्या है कि ये सीरियसली इनएडिक्वेट है। कंट्रीज़ ने बड़े-बड़े जो है वो दावे तो कर दिए, बड़े-बड़े गोल्स तो ले लिए कि भाई हम ये करेंगे वो करेंगे, मतलब वो उतना अभी कर नहीं रहे हैं जितना जो क्लाइमेट गोल्स हमने सेट किए थे पेरिस के अंदर कि भाई हमारा जो, आ, जो टेम्परेचर है वो प्री इंडस्ट्रियल लेवल की तुलना में दो परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और वैसे तो हमें ट्राई करना चाहिए कि एक पॉइंट पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं हो, ठीक है। तो इसमें यही बात की गई है कि भाई अगर ये जो एनडीसीज हमने डिसाइड किए, जो नेशनली ये जो हमारे गोल्स हैं, नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस ये गोल हैं, अगर हम इनको अचीव नहीं करते हैं तो हमारा जो टेम्परेचर है overall by the end of this century तीन डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। कहाँ हम दो डिग्री सेल्सियस की बात कर रहे हैं, कहाँ हम आ, कोशिश कर रहे हैं कि भाई 1.5 डिग्री सेल्सियस हो, होना चाहिए, बट अगर अब ये सब सारे इन गोल्स को अगर हम अचीव नहीं करेंगे या सब जो हमने डिटरमाइंड जो कंट्रीब्यूशन है उसको हम नहीं करेंगे तो हमारा टेम्परेचर तीन डिग्री सेल्सियस तक भी जा सकता है। Birds of the Sundarban biosphere reserve forest, ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा रिपोर्ट पब्लिश की गई है। सुंदरबन की जहाँ तक बात है कि ये लार्जेस्ट दुनिया का आ, सबसे बड़ा मैनग्रोव है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, रामसार साइट भी है, एंड इंडिया के अंदर भी देखने को हमें ये मिलता है, बाकी साथ साथ में ये बांग्लादेश के अंदर भी हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे मड फ्लैट्स हैं, वेटलैंड्स हैं, तो उनका काम ये होता है कि जो माइग्रेटरी स्पीसीज़ हैं, ऐसी माइग्रेटरी स्पीसीज जो नॉर्थ से साउथ की ओर जा रही है या बैकवर्ड आ रही है, वो यहाँ पे स्टे करती है, रुकती है। और यहाँ पे जो मड फ्लैट्स हैं वो उनमें एक चीज़ ये है कि भाई वहाँ पे लो टाइड्स को वो फेस करते हैं। जब लो टाइड्स को वो फेस करते हैं तो वहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी मिल जाते हैं, साथ साथ में आ, कुछ जो छोटे जीव जंतु होते हैं वो मिल जाते हैं, और जब लो टाइड से ये एक्सपोज होते हैं तब यहाँ पे क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स भी ज़्यादा आते हैं, ठीक है। तो इस वजह से क्या होगा कि टाइडल एक्टिविटी यहाँ पे होती रहती है, इसकी वजह से यहाँ पे जो मड फ्लैट्स हैं वो आइडियल हैं बर्ड फीडिंग के लिए। बाकी यहाँ पे कुछ जो बर्ड्स मेनली जो आते हैं, मास्क फिनफुट, बफली ओवल, ये सब अपने को खैर उतना याद रखने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि उतना हमारे ये आउट ऑफ कंसर्न है, ठीक है। और बाकी जो गोलियथ हीरोन है, स्पून बाइल सैंड पाइपर्स हैं, ये सारी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो अपने को जो है वो इतना ज़्यादा याद नहीं रखना है, अपने को सिर्फ इतना याद रखना है। एक तो ये याद रखना है कि bird of the birds of the Sundarban biosphere reserve forest ये किसके द्वारा रिलीज़ किया जाता है? ये रिलीज़ किया जाता है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज़ की जाती है। इंडिया का जो सुंदरबन है, इंडियन सुंदरबन है, वो दुनिया के सबसे जो बड़े मैनग्रोव फॉरेस्ट हैं उनका एक पार्ट है। एंड साथ साथ में ये हमारा <clears throat> वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, रामसार साइट भी है, यहाँ पे मड फ्लैट है, वेटलैंड्स हैं, और इसकी वजह से क्या होता है कि जो माइग्रेटरी स्पीसीज़ हैं उनको यहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे मदद मिलती है और उनका ये यहाँ पे एक <clears throat> अच्छी खासी उनके लिए रहने के लिए जगह हो जाती है।